हेलो एवरीवन, कैसे सब लोग, कैसे चल रही है सबकी पढ़ाई? इलेक्ट्रोस्टैटिक खत्म हुआ कि नहीं खत्म हुआ पहले वो बताओ। ओके, अभी तक इलेक्ट्रोस्टैटिक नहीं पढ़ा है तो इलेक्ट्रोस्टैटिक का सारा का सारा वीडियो अवेलेबल है प्लेलिस्ट में, जाओ पहले देखो, इलेक्ट्रोस्टैटिक का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा तो ही ये चैप्टर तुमको समझ में आने वाला है, तो ही यहां पे कहानी बनने वाली है, क्योंकि यहां पे हम लोग बात करने वाले हैं मूविंग चार्ज के बारे में। तो सबसे पहले स्टैटिक चार्ज की तो बात खत्म कर लो, और स्टैटिक चार्ज हमको पता है हम लोग ने कहां पे पढ़ा है, that is electrostatic में। ओके, तो hello everyone, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, jrtutorials में। सो, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं हमारा new chapter which is nothing but a current electricity through conductor. Okay, अब इलेक्ट्रिसिटी की बात आती है, देखो करंट करंट कहीं ना कहीं रिलेटेड होता है फ्लो से। मतलब ये क्या है, ये भाई जब चार्ज फ्लो होना चालू होता है ना तब एक क्वांटिटी प्रोड्यूस होता है, that is the electric current and it is nothing but, हम लोग ने देखा है कि हमारा फंडामेंटल क्वांटिटी है, इसका यूनिट क्या होता है, हम लोग ने पहले चैप्टर में याद करो एम्पियर, हम लोग ने डिस्कशन कर लिया, यस और नो। ओके, आज हम लोग यहाँ पे बहुत ज्यादा डिटेल में बात करने वाले हैं सारी चीजों की। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे बेहतरीन chapter which is nothing but chapter number eleven, electric current through conductor. Okay, so अगर हम लोग कहानी की बात करते हैं तो कहानी में सबसे पहला शब्द आता है इलेक्ट्रिक करंट। अब क्या होता है इलेक्ट्रिक करंट? मान लो कोई कंडक्टर है, भाई कंडक्टर है तो मेरे को पता है मोस्टली कंडक्टर क्या होते हैं, मेटल होते हैं, और मेटल are electropositive, भाई उनके पास एक्सेस इलेक्ट्रॉन होता है, yes और no, that is called as free electron. तो यहां पे मेरे पास फ्री इलेक्ट्रॉन है, यहां पे मेरे पास फ्री इलेक्ट्रॉन है। सिंस मेरे पास फ्री इलेक्ट्रॉन है तो यहां पे फायदा क्या है, यहां पे मेरी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो कंडक्ट हो सकती है। बट ये जो इलेक्ट्रॉन है ना, ये किसी एक डायरेक्शन में नहीं मूव हो रहे। तो ये एक डायरेक्शन में कब मूव होना चालू होंगे, जब इसके पास एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा। अब मान लो जैसे ही एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, अब ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं। हम लोग बोलते हैं ना कि मान लो ये मेटल है सर, इसको इसके अंदर अगर इलेक्ट्रॉन है तो मैं इसको छू रहा हूं तो मेरे को करंट क्यों नहीं लग रहा? कारण ये है क्योंकि वो जो इलेक्ट्रॉन है ना वो रैंडम डायरेक्शन, हर एक पॉसिबल रैंडम डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे हैं, और जब वो रैंडम डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहे हैं तो वो अपना इफेक्ट काट रहे हैं, मतलब एक दूसरे को बैलेंस आउट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? एक दूसरे को बैलेंस आउट कर रहे हैं। बात समझ आ रही है, नहीं समझ आ रहा है? अब जैसे ही मैंने इसको एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड दिया, सारे के सारे क्या हो जाएंगे, सारे के सारे एक डायरेक्शन में हो जाएंगे, यस और नो। और उस टाइम वो फ्लो करना चालू करेंगे किसी एक डायरेक्शन में, और तब जो क्वांटिटी प्रोड्यूस होगी that is called electric current. जब जो क्वांटिटी प्रोड्यूस होगी that is called electric current. तो अगर इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग डिफाइन करें तो इलेक्ट्रिक करंट को हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, I is equals to Q by T, nothing but is it a charge per unit time. क्या है ये? Charge per unit time. यहीं से हम लोग का कूलम का डेफिनेशन भी यहीं से आता है। कूलम हम लोग बोलते हैं ना, वो यहीं से डिफाइन आता है। देखो यहां से Q क्या मिलेगा, Q मिलेगा I into T, हाँ या ना? क्या मिलेगा Q, क्या मिलेगा? I into अब यहां पे देखो, यहां पे I into T आ गया। अब I का यूनिट क्या ही होता है, that is ampere. Time का यूनिट क्या होता है, सेकेंड। इसको कंबाइन करके कूलम बोला गया था, इसको कंबाइन करके तुम्हारा कूलम फोर्स बना था, मतलब ये बना था, क्या बोलते हैं, मैं डायरेक्टली कैपिटल सी लिख देता हूं, that is best. Okay, clear बात में आ गया। तो what is current? Current is nothing but charge per unit time. अब मान लो अगर बहुत छोटा करंट है, अगर करंट बहुत ज्यादा छोटा है टाइम के हिसाब से, तो इसको हम लोग ना इंस्टेंटेनियस में डिफाइन करते हैं, that become limit वाला फॉर्मूला लग जाता है। तब del T tends to zero, del Q by del T की कहानी आ जाती है, मतलब उसमें लिमिट लग जाता है। ये कब लगता है? ये जब टाइम बहुत ज्यादा छोटा हो जाता है। तो पूरे चैप्टर में हम लोग ऐसी बात नहीं करने वाले हैं जहां पे टाइम बहुत छोटा हो, हम लोग अच्छा खासा क्यू लेने वाले हैं, तो हम लोग जनरल फॉर्मूला यूज करेंगे, that is nothing but this, this is the general definition. Okay, I is equals to Q by T. Clear? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? आगे बढ़े, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी। भाई वो मूव कर रहे हैं सोनो, किसी ना किसी वेलोसिटी से तो मूव कर रही है ना, किस वेलोसिटी से मूव कर रही है, that is called drift velocity, that is called drift velocity. Okay, that देखो यहां पे हम लोग है ना डेरिवेशन की बात नहीं करने वाले, यहां पे हम लोग सिर्फ बेसिक फंडामेंटल की बात करने वाले हैं। ओके, डेरिवेशन हम लोग क्या इंट्रोडक्शन टॉपिक है ना, तो इंट्रोडक्शन टॉपिक है तो हम लोग क्यों डेरिवेशन लाए। ओके, हाँ तुम लोग बता सकते हो, अगर तुमको चाहिए तो फटाक से हम लोग करा देंगे, बट हम लोग यहाँ पे सिर्फ बोलते हैं ना कंसेप्चुअल चीजों, इंट्रोडक्शन की बात करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग नेक्स्ट कहानी स्टार्ट करेंगे। ओके, तो अगर मैं ड्रिफ्ट वेलोसिटी की बात करूं तो what is drift velocity? भाई जितनी वेलोसिटी से, मान लो कि ये कंडक्टर है, एक वायर है, एक वायर के अंदर ये इलेक्ट्रॉन है मान लो, अब ये इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है, अब ये इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो किसी वेलोसिटी से मूव करेगा ना, तो वो कितनी वेलोसिटी से मूव करेगा, that is nothing but a drift velocity, that is nothing but a drift velocity. Clear बात समझ आ रहा है? ओके, the minimum velocity की भाई जिससे वो मूव कर रहा है। सो, अगर इसका वैल्यू देखने जाओ तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी चलो डिराइव ही कर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो मान लो कि ये कंडक्टर है, the length of the conductor is given, मान लो कंडक्टर का लेंथ एल है, और इसको ये कवर करने के लिए, ये यहां से यहां डिस्टेंस कवर करने के लिए कितना स्पीड लग रहा है, that is V D. तो अगर मैं देखने जाऊं इसके अंदर से करंट कितना फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा, करंट will be कितना करंट फ्लो होगा, करंट फ्लो होगा that is V is equals to कितना करंट फ्लो होगा, सॉरी we नहीं, I is equals to Q by T, हाँ है ना, कितना करंट फ्लो होगा, I is equals to Q by T, इतना करंट फ्लो होने वाला है, यस और नो। अब देखो यहां से मेरे को V क्या मिलेगा, V D क्या मिलेगा, but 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 what is V D? V D है क्या भाई? V D होता है वेलोसिटी, क्या ही होता है, डिस्टेंस डिवाइड बाय टाइम, मतलब यहां पे आ जाएगा D और L, हम लोग ने डिस्टेंस एल लिया, डिवाइड बाय टाइम्स। यहां से यहां से जरा टाइम उठा लो तो टाइम क्या मिलेगा, टाइम यहां से मिलेगा that is Q by I. ये टाइम यहां पे पुट कर दो, देखो जरा क्या मिलेगा, देयरफॉर क्या ही मिलेगा। यहां पे अगर मैं टाइम पुट कर दूंगा तो मेरे को वीडी क्या मिलेगा, वीडी मिलेगा that is V D is equals to L by T के जगह क्या आ जाएगा, देखो जरा Q by nothing but I, I ऊपर चला जाएगा, हाँ या ना। सो क्या ही मिलेगा देखो जरा, V D is equals to I L by Q, हाँ या ना। अब अगेन हम लोग लेंथ की बात नहीं करते भाई, हम लोग एरिया के टर्म में बात करेंगे, हम लोग वॉल्यूम के टर्म में बात करेंगे, हाँ या ना। ओके, हम लोग एरिया या फिर वॉल्यूम के टर्म में बात करेंगे। तो यहां पे अगर हम लोग देखें तो एक फॉर्मूला मेरे को मिल चुका है, that is V D is equals to I L by Q. Clear, बात समझ में आ रही है एवरीवन, पक्का? ओके, नेक्स्ट इसके और भी फॉर्मूलाज है, और भी डेरिवेशंस है, लेकिन मैंने बताया ना कि बाकी सारे डेरिवेशंस हम लोग नेक्स्ट लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। यहां पे हम लोग सिर्फ बेसिक चीजें देखेंगे कि क्या क्या होता है। ओके, नेक्स्ट जो कहानी हमको पढ़नी है that is nothing but Ohm's law, one of the most important factor, one of the most important topic, that is nothing but Ohm's law. अगर पूरे चैप्टर में अगर ओम्स लॉ समझ गया ना तो इलेक्ट्रिसिटी का कहानी समझ जाओगे। ओके, तो ओम्स लॉ क्या बोलता है, ओम्स लॉ क्या बोलता है, what is the statement, सबसे पहले ये समझ लो। ओम्स लॉ बोलता है कि मान लो अगर कोई कंडक्टर है, ये कंडक्टर के अक्रॉस ये कंडक्टर के अक्रॉस मैंने कोई बैटरी लगा दिया, मान लो कोई ई एम एफ प्रोवाइड कर दिया, कोई पोटेंशियल डिफरेंस प्रोवाइड कर दिया, तो ओम्स लॉ बोलता है that potential difference will directly proportional to the current flowing through the conductor. मतलब इसके अंदर से कितना करंट फ्लो हो रहा है, इस कंडक्टर में से कितना करंट फ्लो हो रहा है, वो डिपेंड करेगा इसके पोटेंशियल डिफरेंस पे। मतलब ज्यादा पोटेंशियल डिफरेंस होगा तो ज्यादा करंट फ्लो होगा, कम पोटेंशियल डिफरेंस होगा तो कम करंट फ्लो होगा। मतलब the potential difference is directly proportional to the current, the potential difference is directly proportional to the current. तो वही कहानी यहां पे भी है भाई, V is directly proportional to the current. अब अगेन प्रोपोर्शनलिटी का साइन तुमको हटाना है, प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटाना है तो क्या करना पड़ेगा, एक कांस्टेंट लगाना पड़ेगा। तो यहां पे कांस्टेंट आ जाता है R I, where where R is resistance, where R is resistance. And what is resistance? भाई ये एक डिवाइस है रेजिस्टर, मतलब ये एक एबिलिटी है, क्या करना, जो करंट फ्लो हो रहा है उसके फ्लो को कम करना, उसके फ्लो को स्लो डाउन करना, अमाउंट को नहीं। याद रखना ये ये कंफ्यूजन है कि भाई सर चार्ज के अमाउंट को कम करता है, ना ना ना, ये इसके फ्लो को कम करता है, अमाउंट उतना। मतलब अगर मान लो यहां पे एक मैंने रेजिस्टर लगा दिया, तो यहां से अगर क्यू चार्ज आ रहा है तो यहां पे निकलेगा क्यू चार्ज, बट उसके फ्लो को ये कम करता है। That is nothing but a resistance. Resistance का यूनिट क्या होता है, अगर रेजिस्टेंस का हम लोग यूनिट देखें तो ओहम। ये ऑलरेडी तुम लोग ने, तुमको याद होगा ऑलरेडी तुम लोग ने ये टेंथ में पढ़ा हुआ है। टेंथ में तुम लोग का जो इलेक्ट्रिक करंट इलेक्ट्रिसिटी है ना, वहां पे तुम लोग ने ऑलरेडी ये चीजें पढ़ी हुई है। What is potential difference का unit, that is volt. Okay, unit of potential difference, is volt. ये ऑलरेडी तुम लोग ने पढ़ा हुआ है, यस और नो? बात समझ में आ गई? This is nothing but Ohm's law and one of the important relation, that is V is equals to I R. Potential difference is equals to resistance into current. Potential difference is equals to resistance into current. Clear? बात समझ में आ गई एवरीवन? ओके। अब देखो रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी क्या है? रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी है कि भाई वो चार्ज को क्या करेगा, वो करंट को क्या करेगा, अपोज करेगा, उसके फ्लो को अपोज करेगा। तो ऐसी एक और क्वांटिटी है that is called conductance. वो क्या करता है, वो हेल्प करता है, मदद करता है, मतलब that is a reciprocal of resistance, that is a reciprocal of resistance. Okay, तो इसको थोड़ा सा साइड में कर देते हैं, फिर कंडक्टेंस की बात करते हैं। इसको थोड़ा सा साइड में कर दिया, साइड में कर दिया। अब कंडक्टेंस की बात करते हैं। किसकी बात करते हैं? कंडक्टेंस की बात करते हैं। कंडक्टेंस क्या है? Conductance is nothing but reciprocal of resistance. देखो रेजिस्टेंस की प्रॉपर्टी क्या है कि भाई जो उसके अंदर से करंट फ्लो हो रहा है, जो चार्ज फ्लो हो रहा है, उसको अपोज करना। कंडक्टेंस का मतलब क्या होगा, वो हेल्प करेगा, कंडक्ट करेगा वो, that is a उल्टा of resistance, that is a उल्टा ऑफ रेजिस्टेंस। तो इसको इसको डिफाइन भी इसलिए करते हैं कि इसको डिफाइन कैसे करते हैं, it is a reciprocal of resistance, it is a reciprocal of resistance. Clear? बात समझ में आ गई एवरीवन? पक्का? ओके, यूनिट क्या हो जाएगा इसका, यूनिट देख लो। अब एस आई यूनिट हम लोग देखने जाए तो क्या ही हो जाएगा, ओहम इनवर्स, यस और नो, और ऐसा भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Okay, this is nothing but S I unit of conductance. Okay, अब क्वेश्चन ये आता है कि बहुत लोग पूछते हैं सर ओम्स लॉ हर एक जगह फॉलो करता है क्या, ओम्स लॉ हर एक जगह ट्रू है क्या? The answer is no, Ohm's law हर एक जगह ट्रू नहीं है। देखो ओम्स लॉ का कुछ तो ड्रॉबैक्स है, और सबसे ज्यादा ड्रॉबैक्स है ना नॉन ओहमिक डिवाइस के साथ। ओके, देखो ओहमिक डिवाइस क्या होते हैं, जो ओम्स लॉ फॉलो करते हैं, मतलब जैसे जैसे पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ रहा है वैसे वैसे करंट बढ़ रहा है। बट नॉन ओहमिक डिवाइस है, जैसे सेमीकंडक्टर तुम्हारा लास्ट चैप्टर है, वहां पे हम लोग पढ़ेंगे डायोड पढ़ेंगे, वहां पे हम लोग आ, ये पढ़ेंगे आ, क्या बोलते हैं, सेमीकंडक्टर डायोड पढ़ेंगे। तो जो सेमीकंडक्टर डायोड है ना वो ओम्स लॉ फॉलो नहीं करता। ओके, अगर हम लोग इसके ड्रॉबैक्स की बात करें, इसके लिमिटेशंस की बात करें ऑफ ओम्स लॉ, तो इसकी कहानी वहीं पे अटक जाती है कि भाई वहां पे अगर हम लोग देखेंगे ना तो ऐसा ग्राफ बनता है कुछ, ओके, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं। यहां पे अगर हम लोग देखेंगे ओम्स लॉ के लिए तो ऐसी कहानी बनती है, ये हो गया मेरा वी और ये हो गया मेरा आई, बट उसके लिए देखो कहानी ऐसे बन रही है, मतलब यहां तक, ये पोर्शन तक, ये पोर्शन तक मैं कितना भी वी बढ़ा लूं भाई आई में कोई भी चेंजेस नहीं होगा। That is semiconductor का, इसको पोटेंशियल बैरियर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Potential barrier. This is nothing but for semiconductor this is seven point four volt, seven point zero point seven volt, zero point seven volt. अब यहां तक मैं कितना भी वोल्टेज बढ़ा लूं, वोल्टेज बढ़ा लूं भाई करंट नहीं बढ़ेगा। अब जैसे ये पोटेंशियल बैरियर क्रॉस हो जाएगा वैसे ही करंट बढ़ना चालू होगा, वैसे ही करंट बढ़ना चालू होगा। So this is nothing but a drawbacks, किसका? ओम्स लॉ का। अब एक और ड्रॉबैक्स क्या है? एक और ड्रॉबैक्स है कि भाई जैसे जैसे देखो वोल्टेज बढ़ेगा वैसे वैसे करंट बढ़ेगा, और जैसे जैसे करंट बढ़ेगा तो वहां पे जूल्स इफेक्ट आएगा कि नहीं आएगा? टेंथ याद करो, जूल्स हीटिंग इफेक्ट पढ़ा था हम लोग ने, यस और नो। अब जैसे जैसे करंट बढ़ रहा है वैसे वैसे हीट भी बढ़ेगा, और जैसे जैसे हीट बढ़ेगा वैसे वैसे रेजिस्टेंस कम बढ़ेगा, यस और नो। अब रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो वैल्यू कम होना चालू होगी कि नहीं चालू होगी? यस और नो। करंट कम होना चालू होगा कि नहीं चालू होगा? तो एक्चुअल में ग्राफ ऐसे बनता है, मतलब instead of getting a straight line graph थोड़ा सा बेंड होना चालू होता है, बेंड होना चालू होता है वी की तरफ। ओके, स्ट्रेट लाइन नहीं मिलता। कब? जब बहुत ज्यादा करंट बढ़ जाता है तब, जब बहुत ज्यादा करंट बढ़ना चालू होता है तब ये फिनोमेना होता है, क्योंकि करंट अपने आप ही हीट प्रोड्यूस कर रहा है, और हीट क्या कर रहा है? हीट रेजिस्टेंस प्रोड्यूस कर रहा है, और रेजिस्टेंस किसको ही कम करेगा? वो करंट को ही कम करेगा। ओके, तो वो कहानी है, वो कहानी है कि भाई ओम्स लॉ हर एक जगह नहीं लगता जब तक इसका कंडीशन बोलते हैं ना, एनवायरमेंट कंडीशन। मतलब अगर तुम लोग स्टेटमेंट भी देखोगे तो स्टेटमेंट क्या है भाई? The electric potential is directly proportional to the current, yes और नो, प्रोवाइडेड नीचे कंडीशंस है कि जब तक फिजिकल कंडीशन ओके सेम ना हो, मतलब टेम्परेचर चेंज ना हो, ह्यूमिडिटी चेंज ना हो, ओके एनवायरमेंट का जो मॉइस्चर है वो चेंज ना हो, तब तक ओम्स लॉ अच्छे से फॉलो करेगा। क्लियर? बात समझ में आ गई ओम्स लॉ क्या होता है? ओके, सो क्या करना है तुमको? तुमको सबको पता है कि भाई ये सारा का सारा टॉपिक स्टार्ट करने से पहले एक बार सारा का सारा चैप्टर पहले पढ़ लेना है और पढ़ के फिर यहां पे पढ़ने आना है। बात समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है एवरीवन? हम देखो, हम खुद से चीजें रीड करते हैं तो ज्यादा अच्छे से समझता है। तुम लोग बोलते हो ना सर डाउट रहता है, सर समझ में नहीं आता, क्योंकि हम दो चीजें नहीं करते। देखो कोई भी टॉपिक स्टार्ट होने से पहले पढ़ लो और टॉपिक स्टार्ट होने के बाद वो वो लेक्चर खत्म होने के बाद वापस पढ़ो, तो तुमको चीजें ज्यादा समझ में आएंगी। क्लियर? बात समझ में आया? ओके, सो ये इंट्रोडक्शन टॉपिक है तो इसको हम लोग ज्यादा बड़ा नहीं रखेंगे, ज्यादा लेंदी नहीं रखेंगे। हम लोग main main topic next lecture से स्टार्ट करेंगे। इस चैप्टर में याद रखना तुम लोग ने आधा से ज्यादा टॉपिक ऑलरेडी टेंथ में पढ़ा हुआ है, तो ज्यादा टेंशन मत लेना, बहुत इजी चैप्टर होने वाला और बहुत जल्दी खत्म कर देने वाले हम लोग ये चैप्टर को। क्लियर? बात समझ में आ गई? ओके, चलो, तो यहां तक वीडियो देख लिया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को अगर फर्स्ट टाइम आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयरिंग करना। ओके, तुम लोग वीडियो शेयर नहीं करो, शेयर करो। कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में तुम लोग कमेंट कर सकते हो। अगर कुछ भी और प्रॉब्लम है तो इंस्टाग्राम मैंने आईडी दिया हुआ है, वहां पे हम लोग तुम लोग डी एम कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर? देखो मैं कितना रैप कर रहा हूं आज। ओके चलो, सो एक्चुअली मेरे को लेट हो रहा है इसलिए थोड़ा सा जाना है। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, अलविदा। ओके, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.